हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रश्मि और Cook Your Food में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही क्विक आलू मटर गाजर की सूखी सब्जी। हार्डली 10 मिनट लगेंगे इसे बनाने में और बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे आप पराठे के साथ सर्व करें, सभी को बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियोस आपको मिल जाएं अपलोड करते ही। तो आइए इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। आलू मटर गाजर की सूखी सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 बड़ा चम्मच तेल को गरम कर लिया है। फिर इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। इसको थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे 1 छोटा चम्मच कुटा हुआ अदरक और लहसुन। इसे मिला लेंगे और 1 मिनट के लिए इसको ऑयल में पका लेंगे, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। तो ये कुक हो गया है। फ्लेम को हमें लो रखना है, नहीं तो ये जल सकता है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे डाइस किए हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने 3 मीडियम साइज के आलू लिए हैं, जिसको पील करके वॉश करके इस तरह से थोड़े छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे मिला लेंगे। आलू को मैंने काट करके तुरंत यूज़ किया है, लेकिन अगर आप उसको पहले से काट करके रख रहे हैं तो पानी में भिगो करके रखें, नहीं तो आलू काला पड़ जाता है। तो हमने इसको मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसको 5 मिनट के लिए कवर कर देंगे। कवर करके पकाने से इसका प्रोसेस फास्ट हो जाता है, इसलिए आलू अब 50% कुक हो गया है और बाकी की कुकिंग हम सब्जियों के साथ करेंगे। तो इसको एक बार मिला लेंगे और फिर हम इसमें बाकी की सब्जियां ऐड कर लेंगे। तो इसमें डाल देंगे आधा कप फ्रेश मटर और साथ में डालेंगे आधा कप कटा हुआ गाजर और इसी में हम कुछ मसाले भी डाल देंगे। तो इसमें जाएगा 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच से थोड़ा सा कम लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसके बदले हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। साथ में डाल देंगे नमक और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इस सब्जी में हमने प्याज का यूज़ नहीं किया है, तो अगर आप लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो शुरुआत में अदरक लहसुन की जगह सिर्फ अदरक का यूज़ करें। तो इस तरह से हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। ये सूखी सब्जी है और मसाले भी सारे सूखे हैं, तो ये जल ना जाए तो इसके लिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे और वापस से एक बार इसको मिला लेंगे। और मिलाने के बाद इसको कवर करके 5 मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे कि सब्जियां अच्छे से कुक हो जाएं और सॉफ्ट हो जाएं। तो 5 मिनट हो चुके हैं। बीच में मैंने इसको 1-2 बार चलाया भी था। तो देखिए मसाला अच्छे से कोट हो गया है सब्जियों के ऊपर, पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं है।
और चेक करने के लिए 1-2 पीस इस तरह से कट करके देखें, अगर वो आसानी से कट हो रहा है इसका मतलब ये प्रॉपरली कुक हो गया है। लेकिन अगर इसमें थोड़ी कसर रह गई है तो 1-2 मिनट वापस से कवर करके पका सकते हैं। तो यहाँ पे ये एकदम अच्छे से कुक हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी। इसको मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है और क्रश करके इसमें डाला है। और साथ में डाल देंगे 1 चम्मच देसी घी। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और एंड में थोड़ा सा घी डालने से इसका स्वाद और खुशबू दोनों ही बढ़ जाता है। इसे मिला लेंगे सब्जियों के साथ और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, लेकिन इसको तुरंत सर्व नहीं करना है। इसके बाद इसको 2 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही शानदार, बनाने में आसान और झटपट बनने वाली आलू मटर गाजर की सब्जी तैयार है। गाजर की हल्की सी मिठास इन मसालों के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इसे घर में खाने के लिए बनाएं या लंच बॉक्स में ले जाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली बार एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। आप खुश रहें और स्वस्थ रहें।